आदाब मेरे तमाम तेलंगाना, भारत के और करीमनगर के भाइयों, आज के टॉपिक है sangeet_ragi, जो अपने आप को प्रोफेसर दिल्ली यूनिवर्सिटी कहता है और आरएसएस का एक कैंडिडेट है, जो चार पाँच साल पहले ज़ीरो था, लेकिन बिकाऊ मीडिया ने उसको एक पॉपुलैरिटी दी। वो कभी भी कुरान के ख़िलाफ़, कुरान की आयतों के ख़िलाफ़, मुसलमानों के ख़िलाफ़ मुँह आ, इस तरह से मुंह खोलते हुए इतनी गंदगी के साथ उसका स्टाइल अंदाज़ है जिसका आप अंदाज़ा खुद करिए। कई जगह कुरान की आयतों पे कमेंट किया है और फिर कई जगह कुरान पे कमेंट किया है।
मैं एक बार और कहना चाहूंगा कि सबसे पहले कुरान पर प्रतिबंध लगना चाहिए। मैं एक बार और कहना चाहूंगा कि सबसे पहले कुरान पर प्रतिबंध लगना चाहिए।
हाँ, तो आपने देखा कि उसने कह क्या रहा है। वो कह रहा है Nauzubillah कुरान को बैन कर दे। तो sangeet_ragi, तुझ जैसे कचरा चिल्लर लोगों की जो ज़बान है वो एक गंदी नाली के कीड़े की तरह ज़बान है। इसलिए कि कुरान को बैन करना नामुमकिन है, दुनिया की कोई हुकूमत उसको बैन नहीं कर सकती। और फिर इसलिए अगर कोई इसराइल की दिमाग की तरह भी रहा, बैन भी करने की कोशिश की, तो बेवकूफ़ तुझको मालूम ये नहीं है कि कुरान के लाखों हाफिज़ इस दुनिया में हैं जिनके सीने में कुरान रखी हुई है महफूज, और फिर उसके तर्जुमे के साथ कई लोग उसको याद करे हुए हैं। तो sangeet_ragi, तेरा जो दिमाग है, कच्चा जो दिमाग है, उसको सही कर ले। और बार बार कुरान की वो आयतों को पढ़ता है जिसका कत्ल करो, ये जो अल्फाज, ये जो आयतें गलत सलत तोड़ मोड़ के बयान करता है। तो मैं ये बता दूं कि कुरान एक ऐसी किताब है जो अल्लाह ने आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से दुनिया में लाया है। तो ये कुरान कभी चेंज नहीं होंगी, उसके एक एक लफ्ज़ पर अल्लाह ताला ने अपना कंट्रोल रखा है। उसको चेंज करने की या बैन करने की या कुछ भी करने की, उसकी कुछ आयतें निकालने का जो डिमांड है, तेरे ऐसे कई पैदा हुए लोग उसको कोशिश करे। तू तो हिंदुस्तान जैसे मुल्क में, पाक जैसे पाक मुल्क में पैदा हुआ, ये तो नामुमकिन है। इसराइल के यहूदियों के बड़े बड़े लोगों बैठे उसको बैन करने की कोशिश किया है तो उनको नहीं हो सका, तेरे से भी नहीं हो सकता। तो अच्छी तरीके से उसको पॉजिटिव माइंड लेके पढ़। काफिर यानी हिंदुओं को कुरान ये कह रहा है, बल्कि जो तू बोल रहा है प्रोफेसर sangeet_ragi, ये गलत है। कुफ्र के माने अल्लाह की नाफरमानी करना। अल्लाह की नाफरमानी में क्या क्या आता है? कोई अगर शराब पी रहा नाफरमानी है, कोई माँ बाप को सही तरीके से देखभाल नहीं कर रहा वो नाफरमानी है, कोई अगर आ, अपने बीवियों से, अपने बच्चों से बिहेविंग गलत कर रहा, वो नाफरमानी है। कई नाफरमानियाँ हैं। जुआ खेलना नाफरमानी है, फसाद करना नाफरमानी है, और फिर सुकून की जो दुनिया है उसको डिस्टर्ब करना, उसको जो है सो इंसानियत को हलाक करना, ये जो ये ये चीज़ें जो है सो कुफ्र में आते हैं। तो इनके ख़िलाफ़ तो बराबर हर हुकूमत करती है, सज़ा देती है। तो उसी का अल्लाह ताला ने जिक्र किया है कि कुफ्र को ख़त्म करने, फितना ख़त्म हो जाए। असल मकसद कुरान की आयतों का वो है, पहले अच्छे दिमाग से, पॉजिटिव माइंड से पढ़, उसके बाद लोगों को बोल। और मैं चैनल्स वालों से भी, जो बिकाऊ चैनल्स हैं, ऐसे आप प्रोफेसर कहकर ऐसे लोगों को डिबेट्स में लाना गलत है। यहाँ तक कि एक दिन बीजेपी के तर्जुमान बिहार के रहने वाले शाहनवाज हुसैन भी खुले आम से कह दिए कि अगर कुरान के ख़िलाफ़ ये डिबेट है तो मैं डिबेट छोड़ के जाऊँगा। तो इस तरीके से ऐसे हर कहते हैं sangeet_ragi तू छोड़ दे, तुझ जैसे छोटे से पिल्ले से कुछ भी नहीं होता। कुरान कुरान अल्लाह की किताब है, उसने नाजिल की, उसकी उसकी हिफाजत खुद अल्लाह ताला इंशाअल्लाह करेगा। तो इस तरीके से बहका कर हमारे जो गैर मुस्लिम भाई हैं इस मुल्क में, उनको डिस्टर्ब करने की कोशिश मत कर, और वो डिस्टर्ब होंगे भी नहीं इंशाअल्लाह। Thank you, जज़ाकल्लाह।